कि आपने त्रेता के मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के जन्मभूमि को तो कंसिडरेशन दिया इस act में, मगर द्वापर के श्री कृष्ण के जन्मभूमि को आप कैसे भूल गए? ये राम से कृष्ण होने में यह अंतर क्यों आ रहा है? नमस्कार, हमारा नाम हुआ सम्मान वर्धन गौतम और Farzi Mawad के सभी प्रबुद्ध श्रोताओं का स्वागत है Farzi Mawad के कानूनी कहानियों के बड़े ही रोचक एपिसोड में। इस एपिसोड में हम लोग जानेंगे कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय Supreme Court में एक याचिका पिटीशन डाली गई है। पिटीशन डाली गई है places of worship act 1991 के संदर्भ में, उसकी संवैधानिक वैधता की जांच करने के लिए, अर्थात कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी की जांच करने के लिए। आप सभी के मस्तिष्क में यह सवाल अवश्य उठ रहा होगा कि places of worship act क्या है, क्यों है, किस लिए है और इसका क्या संबंध है मथुरा के कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह के साथ। आपको सब बताएंगे एक खूबसूरत कहानी के रूप में कानूनी कहानियों के इस एपिसोड में। चलते हैं सीधा कहानी की ओर। कहानी की शुरुआत हो 1991 से, जब भारत के भीतर नरसिम्हा राव साहब की सरकार थी। नरसिम्हा राव की सरकार ने ही इस act को सदन में पारित किया था। इस कहानी को और स्पष्ट तौर पे समझने के लिए समय में थोड़ा और पीछे चलते हैं। तारीख है 12 सितंबर 1990। लाल कृष्ण आडवाणी साहब ने यह घोषणा कर दी है कि रथ यात्रा गुजरात के सोमनाथ से निकलेगा, अयोध्या पहुंचेगा और वहां पहुंच करके कार्य सेवा करेंगे। समय आगे बढ़ता है, पहुंचता है 25 सितंबर 1990, रथ यात्रा चालू हो जाती है। देश के भीतर एक सोशल टेंशन का माहौल बनता है, सामाजिक तनाव का गठन होता है। कहीं यह मुद्दा बड़ा ना हो जाए, कहीं यह मुद्दा Uttar Pradesh के अयोध्या से चलकर Uttar Pradesh के ही मथुरा और Uttar Pradesh के ही kashi तक ना पहुंच जाए। इस बात को सुनिश्चित करने के लिए नरसिम्हा राव साहब की सरकार ने यह बिल को सामने रखा। इस बिल में क्या था? उस कानून में था कि 15 अगस्त 1947 के पहले जितने भी मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, गुरुद्वारा या कोई भी प्लेस ऑफ वर्शिप है, वो जिस तथाकथित रूप में है उसी रूप में रहेगा। मतलब साधारण शब्दों में कहें तो उनके स्टेटस को फ्रीज कर दिया गया। स्टेटस को मेंटेन करने के लिए, उस कम्युनल हार्मनी को स्टैब्लिश करने के लिए इस act को संसद से पारित किया था नरसिम्हा राव साहब की सरकार ने। और यह बात मैं नहीं कह रहा हूं, इस बात के ऊपर तालियां बजाई है Supreme Court ने अयोध्या के ही judgement में, जिसके ऊपर हमारा राम मंदिर बन रहा है। उसी judgement में कहा था कि ये उस सेकुलर फैब्रिक को सिक्योर करता है जो एक सेंटर का या एक स्टेट का ऑब्लिगेशन होता है अपने लोगों के प्रति। एक बात और, जब हम इस act को पढ़ेंगे तो हमें यह बात पता चलेगी कि सेक्शन 4 ये बड़े स्पष्ट तौर पे कहता है कि कोई भी कोर्ट, कोई भी ट्रिब्यूनल या कोई भी अथॉरिटी ऐसे मुद्दों के ऊपर सुनवाई नहीं कर सकती है। और एक प्रोवाइजो भी ऐड किया कि अगर सुनवाई होती भी है किसी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन में तो उसकी जो रूलिंग होगी वो इस act के अनुसार होगी। और इस act ने क्या किया? इस act ने यह बात सुनिश्चित की कि जो भी ऐसी गतिविधियों में भाग लेगा जो हमारे देश के भीतर आ, ऐसे मंदिर और मस्जिदों के मुद्दे को उठाते हैं, उन्हें तीन साल की सजा तक भी मिलेगी। पीनल प्रोविजन भी डाला इस बिल में। कहानी आगे बढ़ती है, इसमें कई पहलू भी उठते हैं, मगर इस पहलू में आगे बढ़ने के पहले एक और सवाल उठता है कि जब यह बिल संसद से पारित होकर के कानून बन गया तो उसके बाद जो हमें 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को देखने को मिला बाबरी मस्जिद का पूरा वो दृश्य पूरे हिंदुस्तान ने देखा था, देखा है। और जो अभी भूमि पूजन हो रहा है वो कैसे मुमकिन है? क्योंकि कानून तो कहता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जितने भी मस्जिद या मंदिर या जो भी places of worship हैं वो जिस तथाकथित रूप में थे उसी रूप में रहेंगे। तो अब जो हुआ वो तो कानून की अवहेलना आपको लग रही होगी, लेकिन इस सवाल का जवाब भी इसी प्रश्न में है और इसी बिल में है। जब आप इस बिल को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस बिल में कई एक्सेप्शंस हैं, जिसमें पहले नंबर पे हमें खड़ा दिखता है राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का वो मुद्दा, वो एक्सेप्शन में है, अपवाद है। यह बिल और यह कानून लागू नहीं होता, इनकी जुरिस्डिक्शन के बाहर है। अब आप सभी के मस्तिष्क में एक सवाल अवश्य उठ रहा होगा कि गुरु ये कहानी चल के जा कहाँ रही है? ये कहानी अपने पैरों पर चल करके मथुरा जा रही है, मथुरा के shahi idgah masjid में जा रही है, जिसे हम कृष्ण जन्मभूमि भी कह सकते हैं। तो एक पिटीशन डाला गया, अश्विनी उपाध्याय जो भारतीय जनता पार्टी के प्रबुद्ध मेंबर हैं। इस पिटीशन का आधार क्या बनाया गया? इस पिटीशन का आधार बनाया गया कि यह जो act है वो हिंदू, बुद्ध, सिख, जैन कम्युनिटी के लोगों के अधिकारों का हनन करती है। किस प्रकार से हनन करती है कि यह हिंदू, बुद्ध, सिख, जैन कम्युनिटी के लोगों को अपने धार्मिक स्थलों को क्लेम करने से रोकती है, एक लीगल प्रोसीजर देने से मना करती है यह बिल। लॉजिकल बात है। और क्या कहते हैं और क्या आधार है? और आधार यह है कि यह बिल इनजस्टिस करती है और इसमें जो डेट 15 अगस्त 1947 का दिया गया है वो इररिलेवेंट और आर्बिट्ररी है, मतलब मनमाना है और तर्कहीन है। इस act के ऊपर एक आरोप और लगता है कि यह act लीगलाइज करती है जो इन्वेडर्स ने हिंदू places of worship के साथ किया उस एक्शन को। और अंत में रामबाण आर्ग्यूमेंट कि आपने त्रेता के मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के जन्मभूमि को तो कंसिडरेशन दिया इस act में, मगर द्वापर के श्री कृष्ण के जन्मभूमि को आप कैसे भूल गए? ये राम से कृष्ण होने में यह अंतर क्यों आ रहा है? बड़ा वैलिड आर्ग्यूमेंट है। एक बात मैं आपको और बतला दूं कि Supreme Court ने बड़े स्पष्ट तौर पर यह बतला दिया था राम जन्मभूमि वाले केस के judgement में, पैराग्राफ नंबर 997 आप देख सकते हैं, पैराग्राफ नंबर 997 में लिखा था कि the court cannot entertain claims stem on the actions of the Mughal ruler towards the Hindu places of worship today in the court of law. जिसका बड़े सरल तौर पे अर्थ यह है कि जो कोर्ट है वो ऐसे केसेस को आज इंटरटेन नहीं कर सकती है जो मुगल बादशाहों के द्वारा और जो मुगल शासक के द्वारा जो बर्ताव किया गया हिंदू वर्शिप प्लेसेस के संदर्भ में, ऐसे केसेस को इंटरटेन कोर्ट नहीं कर सकती है। और क्या कहा कि अगर ऐसे किसी मुद्दे का आपको रिकोर्स चाहिए तो कानून उसका जवाब नहीं है। इतिहास हिंदुस्तान का ही नहीं, दुनिया का इतिहास भरा पड़ा है खून से, दुनिया का इतिहास भरा पड़ा है ऐसे एक्शन से जो मोरली इनकरेक्ट थे। उसके ऊपर अगर आज हम लड़ने बैठ जाएं तो उचित नहीं होगा। ये एक बहुत आइडियोलॉजिकल डिबेट क्रिएट कर देगा हिंदुस्तान के भीतर। ये वही बात थी जो Supreme Court के judgement के आने के कई सालों पहले अदम गोंडवी साहब ने अपनी दो लाइनों में लिख दिया था कि गलती अगर बाबर की थी, जुम्मन का घर फिर क्यों जले। बड़ी साधारण लाइन है कि गलती अगर बाबर की थी, जुम्मन का घर फिर क्यों जले। Supreme Court ने यही लाइन अंग्रेजी में बड़े सुदृढ़ तौर पे लिख दी थी judgement में। अब एक बात हमें और समझने की आवश्यकता है कि अगर Supreme Court अपने फैसले से मुकर जाए राम मंदिर वाले और इस act को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दे कि ये सच में अधिकारों का हनन कर रहा है, तो क्या होगा? एक सीक्रेट ऑफ चेंबर खुल जाएगा। एक सीक्रेट ऑफ चेंबर खुलेगा जिसमें kashi, मथुरा, जामा मस्जिद को ज्वाला देवी मंदिर बतलाया जाएगा, ताजमहल को ताजो महल्ला बतलाया जाएगा और ऐसे कई सारे इंसिडेंट होंगे अगर इस act को हटा दिया गया। आज की महामारी में हमें एक बात और समझने की आवश्यकता है कि जब देश के भीतर चुनाव एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ केयर और एम्प्लॉयमेंट के अलावा धर्म के आधार पर होते हैं, तो आज का जो महामारी हमें देखने को मिल रहा है, एक दिन में दो लाख से ऊपर केसेस आ रहे हैं, वही देखने को मिलेगा। ये अब आपके ऊपर है कि आपको किस दिशा में आगे बढ़ना है और आपकी मांग क्या है, क्योंकि जो आपकी मांग होगी राजनीतिक दल भी उसी मांग के ऊपर चलेंगे। अंत में हमें कहानी स्मरण आ रही है, कहानी स्मरण आ रही है kashi की, kashi के उन घाट की, वो कलकल कलती नदियों की, वही kashi जहां से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी चुनकर आते हैं और उसी kashi के एक संत की बातों को सदन में कह करके खूब ताली बजवाते हैं, कबीरदास की। तो kashi की यह मान्यता थी कि kashi में जो मरेगा वो सीधा स्वर्ग जाएगा।
kashi को जब आप पार करते हैं नदी को, तो एक जगह आता है मगहर, और वहां की मान्यता है कि मगहर में जो मरेगा वो सीधा नर्क जाएगा। तो कबीरदास साहब अपने मृत्यु के छह माह पहले नदी पार करके मगहर चले जाते हैं और मगहर जाते हैं और मगहर जाकर के कुछ बातें कहते हैं कि क्या kashi क्या ऊसर मगहर, राम बसे हृदय मोरा, और जो kashi तन तजय कबीरा, रामे कौन निहोरा। अर्थात कि जीवन भर राम तुम्हारी पूजा की है, अगर मैं स्वर्ग इस कारण से जाऊं कि मैं kashi में मरा तो तुम्हारा क्या एहसान है, आपका क्या एहसान है। यह बात कबीर कह रहे हैं कि स्थान से फर्क नहीं पड़ता, राम तो मेरे दिल में बसते हैं। वही कबीर जिन्हें प्रधानमंत्री जी खूब मानते हैं। एक बार फिर से सुने कि क्या kashi क्या ऊसर मगहर, राम बसे हृदय मोरा, और जो kashi तन तजय कबीरा, रामे कौन निहोरा। 2022 में Uttar Pradesh का चुनाव आने वाला है, एक बात याद रखें, 2022 में चुनाव आने वाला है और 2021 में places of worship act के ऊपर पिटीशन गिरता है। मथुरा Uttar Pradesh का मुद्दा है, kashi Uttar Pradesh का मुद्दा है, दोनों आपके सामने आ रहा है। चुनाव आपको करना है कि स्थान के ऊपर आप जाएंगे या क्या kashi क्या ऊसर मगहर, और राम बसे हृदय मोरा, और जो kashi तन तजय कबीरा, रामे कौन निहोरा। इस कहानी का बहरहाल कोई रेलेवेंस नहीं था इस पूरी की पूरी कानूनी कहानियों से, ये ऐसे ही मन में आया तो मैंने आपको सुना दिया, बोनस मान के चलिए। बहरहाल अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने परिजनों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। Farzi Mawad.
अजी सुनो, रुको, यहाँ तक आए हो तो सब्सक्राइब करते हुए जाना।